Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बात करेंगे JET Notification के रिगार्डिंग। जी हाँ, झारखंड एलिजिबिलिटी टेस्ट झारखंड पात्रता परीक्षा 2024 के बारे में। यहाँ पर एक बैड न्यूज निकल कर आ रही है, बुरी खबर। जिस प्रकार अभी अच्छी खबर चल रही है, सभी स्टूडेंट्स में जोश है, जुनून है, असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का जेट एग्जाम्स का एक अलग क्रेज है, सभी इंतजार कर रहे हैं क्योंकि यहाँ अपेयरिंग को भी मौका दिया जा रहा है। तो यूथ जो है, यूथ ब्रिगेड इस बार असिस्टेंट प्रोफेसर बनेंगे झारखंड में। इस प्रकार का सपना संजोए हुए हैं कि मुझे भी मौका मिलेगा और हम भी जेट सफल होंगे। और चाहे वो अपेयरिंग वाले हो, चाहे जिनका पोस्ट ग्रेजुएशन हो गया हो, जो नेट में फेल हो गए हो, नेट पास नहीं कर पा रहे हो, उन सभी के अंदर एक जुनून है, जोश है इस कह सकते हैं जेट एग्जाम्स को लेकर। और इसी के रिगार्डिंग बिग ब्रेकिंग न्यूज है जो कह सकते हैं एक प्रकार से झटका देने का काम कर रही है। तो मैं हर अच्छी खबर भी देता हूं आपको, लेकिन जो बुरी खबर आती है उसे भी आपको जानना चाहिए। मेरा मकसद ये नहीं कि आपको हौसले को पस्त करना, मेरा मतलब है सच जो है वो आपके सामने आना चाहिए। और फिलहाल मैं अपडेट्स आप सभी को एक देने वाला हूं और न्यू अपडेट्स जो मैं आपको दूंगा यह कह सकते हैं न्यू टेंशन वाला अपडेट्स है। अगर इसमें सुधार नहीं होगा तो जी हाँ, जेट पर HighCourt का चलेगा चाबुक, और जी हाँ, जेट पर लग सकता है आपका ग्रहण। तो सरकार को अभी ही इसमें सुधार कर लेना चाहिए ताकि आगे चलकर कोई फसाद ना पैदा हो, लफड़ा ना पैदा हो, जैसे झारखंड की हर वैकेंसी में होता है, कोर्ट का चक्कर लगता है, यहाँ पर नहीं लगे, इसलिए इसमें अभी ही सुधार कर लेना चाहिए। तो चलिए क्या है ये खबर, इसके बारे में बात करेंगे। तो देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पर सबसे बड़ा जो गलती हो रहा है इसी के बारे में बात करते हैं। 43 विषयों के लिए होगा जेट, 43 सब्जेक्ट। इसमें इलेक्ट्रॉनिक विषय नहीं, इलेक्ट्रॉनिक्स विषय को शामिल नहीं करना बहुत बड़ी भूल होगी। हर छोटी छोटी भूल कर सकते हैं ना, लोगों को तबाह कर देता है। आप इतिहास में पढ़ते हैं, स्पेन के फोड़े ने कह सकते हैं नेपोलियन की ज़िंदगी खराब कर दी। स्पेन के गृह युद्ध में अगर वो ना पढ़ते तो नेपोलियन बोनापार्ट का पतन ना होता। औरंगजेब अगर साउथ के पॉलिटिक्स में ना पढ़ते तो औरंगजेब के कारण मुगल साम्राज्य का पतन नहीं होता। इसी प्रकार यहाँ पर आप सक-, समझ सकते हैं 43 विषयों में से एक विषय और अगर आप ऐड कर देंगे 44 हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स, तो क्या घट जाएगा आपका, क्या दिक्कत हो जाएगा? कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आप जीत पे अड़ेंगे कि नहीं, इलेक्ट्रॉनिक को शामिल नहीं करेंगे, तो वही होता है, स्पेन के नासुर ने नेपोलियन को बर्बाद कर दिया, उस जिस प्रकार औरंगजेब को दक्षिण की राजनीति ने बर्बाद कर दिया सिर्फ अपने जीत के चलते, उसी तरह यहाँ पर एक सब्जेक्ट को नहीं शामिल करने के पूरे जेट पे ग्रहण लग जाएगा और 43 सब्जेक्ट्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ हो जाएगा। क्यों मैं कह रहा हूँ, चलिए देखते हैं। झारखंड छोड़ अन्य राज्यों में इलेक्ट्रॉनिक्स जो है ना वो मूल विषय में शामिल है, नेट में शामिल है। आप यूजीसी नेट के सिलेबस को कवर कर रहे हैं तो कर रहे हैं, और यूजीसी नेट में इलेक्ट्रॉनिक्स जो है मेन सब्जेक्ट के रूप में शामिल है। यूजीसी नेट में इसको मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, यूजीसी नेट में इलेक्ट्रॉनिक विषय शामिल है। इसकी परीक्षा साल में दो बार होती है। राज्य में विश्वविद्यालयों में इलेक्ट्रॉनिक्स विषय में अच्छी खासी संख्या में अभ्यर्थी नेट पास है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स से झारखंड में इलेक्ट्रॉनिक्स विषय से बहुत सारे अभ्यर्थी नेट भी पास हैं, लेकिन मूल विषय में शामिल नहीं, कारण इस विषय से वैकेंसी नहीं आती। यहाँ पर इसको इसकी वैकेंसी भी नहीं आती है। तो मूल विषय में शामिल करने से स्थानीय शिक्षक की नियुक्ति और योग्य अभ्यर्थियों को शिक्षक बनने का अवसर मिलेगा। इसका खामियाजा क्या हो रहा है कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक विषय के परमानेंट टीचर भी नहीं है, परमानेंट असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं है, और इसके चलते क्या हो जाएगा, यूजी और पीजी की में जो पढ़ाई होती है इलेक्ट्रॉनिक्स की, जो यूजी या पीजी कर रहे हैं उनका करियर चौपट हो जाएगा, उनकी डिग्री बेकार हो जाएगी। अगर वो टीचिंग में अपना करियर देख रहे हैं तो फिर वो कहाँ जाएंगे, अपना इंस्टीट्यूट से छोड़ना पड़ेगा। विश्वविद्यालयों में इलेक्ट्रॉनिक विषय के, के पास आउट अभ्यर्थियों का कहना है पीजी की डिग्री रहने के बाद भी असिस्टेंट प्रोफेसर पद के लिए अर्हता परीक्षा में शामिल नहीं हो सकते। इतना नहीं, पीजीटी टीचर भी नहीं बन सकते। निकट भविष्य में अस्थायी शिक्षक मिलने वाला नहीं है, क्योंकि यह मूल विषय में शामिल ही नहीं है। तो इसके एक प्रकार से कह सकते हैं झारखंड सरकार की जो नीति है उस नीति के अकॉर्डिंग ये जो उनका जेट वाला काम किया गया जिसमें इलेक्ट्रॉनिक को हटा दिया गया है, वो बिल्कुल सूट नहीं करता है। आप देखते हैं नेट में 80 प्लस विषय शामिल है, 80 प्लस विषय शामिल है, आप 43 को ही ले रहे हैं तो कम से कम वो तो उन सारे विषयों को ले जिनकी पढ़ाई झारखंड के यूनिवर्सिटी या कॉलेजेज में होती है, उनको आपको लेना ही पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे जो बच्चे पढ़ते हैं आखिर वो कहाँ जाएंगे जॉब के लिए। आप उसे जेट में मौका नहीं देंगे तो। तो पूरे न्यूज़ को एक बार कवर करते हैं, फिर से इसको अच्छे से एनालिसिस करेंगे। झारखंड राज्य में दूसरी बार झारखंड पात्रता परीक्षा जेट के लिए प्रक्रिया शुरू होने वाली है। परीक्षा का प्रारूप उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा तैयार कर लिया गया है। 43 विषयों को लेकर जेट परीक्षा झारखंड लोक सेवा आयोग यानी जेपीएससी द्वारा आयोजित की जाएगी। इसमें इलेक्ट्रॉनिक विषय सबसे बड़ा मुद्दा बन गया, इलेक्ट्रॉनिक विषय शामिल नहीं है, जबकि राज्य के विश्वविद्यालयों में इलेक्ट्रॉनिक विषय की पढ़ाई यहाँ पर पढ़ाई पिछले एक दशक से हो रही है। इसके बाद भी जेट में इलेक्ट्रॉनिक विषय को शामिल नहीं करने से इस विषय के छात्र मायूस और आक्रोशित हैं। इसका कहना है राज्य में लंबे समय से इलेक्ट्रॉनिक विषय की पढ़ाई कोर सब्जेक्ट की तरह हो रही है ना। कोर सब्जेक्ट कोई कह सकते हैं कि साइड सब्जेक्ट नहीं, आपका मेन कोर सब्जेक्ट है। यह साइंस और टेक्नोलॉजी का एक ऐसा विषय है जो हमारे दैनिक कार्यों से जुड़ा है और ऐसा बेसी विषय भी नहीं है जिसका कि अभी यूज नहीं रहा। ये विषय वर्तमान का विषय है, इसमें तो और बढ़ावा देना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स का ज़माना है आज की डेट में कहते हैं, और इलेक्ट्रॉनिक्स की पढ़ाई नहीं करा रहे हैं यहाँ पे, इलेक्ट्रॉनिक्स में असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं है आपके यहाँ, तो कैसे समय के अनुसार आप चलेंगे, क्योंकि ये आज के समय का विषय है। ये बिल्कुल वर्तमान जो परिस्थिति है उसका कह सकते हैं बहुत ही अनिवार्य विषय के रूप में आज इलेक्ट्रॉनिक्स शामिल है। इसके बाद भी यहाँ पे जेट में आपने शामिल नहीं किया है। रांची यूनिवर्सिटी में तो मास्टर्स की डिग्री प्रदान की जाती है इलेक्ट्रॉनिक में, वहीं साथ ही डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी में अंडर ग्रेजुएट लेवल पर वर्ष 2011 से वहाँ भी पढ़ाई हो रही है, लेकिन यूजी पीजी में एक भी अस्थायी शिक्षक नहीं है।
क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर भविष्य में देख रहे हैं आप क्या अड़ंगा लगा रहे हैं, जेट में शामिल ही नहीं किए तो अच्छे असिस्टेंट प्रोफेसर कहाँ से आएंगे? जो भी आ रहे हैं एडॉक पे आ रहे हैं, इधर उधर से आ रहे हैं और किसी तरह इस व्यवस्था को मैं कर सकते खुद को अपने आप को ढाले हुए हैं और जब उसे अच्छा पैकेज मिलता है वहाँ से निकल चलते हैं, तो अच्छे टीचर भी नहीं मिले, मिल, मिलते हैं। वहीं देश के लगभग सभी राज्यों में इलेक्ट्रॉनिक्स मूल विषय के रूप में शामिल है, अन्य सभी राज्यों में शामिल है, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, पटना यूनिवर्सिटी, मगध यूनिवर्सिटी, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी समेत विश्वविद्यालयों में परमानेंट फैकल्टी की नियुक्ति भी की जाती है। वहाँ परमानेंट फैकल्टी की नियुक्ति भी की जाती है और वहाँ मेन मूल विषय के रूप में ये शामिल भी है। अगर ये शामिल नहीं किया जाता साथियों, अब देखिए यहाँ टेक्निकल इशू क्या फंसेगा, अगर इस इलेक्ट्रॉनिक विषय को इन 43 के अलावे 44 नंबर पे नहीं ऐड किया जाएगा, या तो वैसे जितने विषय हैं, मैं इलेक्ट्रॉनिक की बात नहीं कर रहा हूँ, और भी विषय हैं जिनकी पढ़ाई यहाँ के यूनिवर्सिटी में पीजी में होती है, ठीक है, या यूजी में होती है, तो उनको आप जेट में मौका दें, जेट में उन सब्जेक्ट को ऐड करें। 43 सब्जेक्ट को ये फिक्स नहीं है, है ना, ज़्यादा विषयों पर भी जेट आप निकाल सकते हैं। अभी ही समय है उसको निकाल लिया जाए, नहीं तो क्या होगा, जेट का जो भर्ती अभी चलने का बस कह सकते हैं बहुत ज़्यादा जुनून है लोगों के बीच में जेट के माध्यम से असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का, उन सभी के कह सकते हैं जो जुनून है, जो जोश है और जो सपना है, उन सपना को तोड़ने का काम नहीं करना चाहिए सरकार को। अभी ही इसको तुरंत अमेंडमेंट करके सुधार करके और बाकी विषयों को भी ऐड कर लेना चाहिए, क्योंकि ये नेट में भी शामिल है। नेट पास इलेक्ट्रॉनिक से झारखंड के बच्चे जो मूल झारखंड के निवासी हैं, वैसे भी स्टूडेंट हैं जो कि ऑलरेडी नेट पास है इलेक्ट्रॉनिक विषय से, और उसको आप जेट में मौका नहीं दे रहे हैं। और जेट में मौका नहीं देने का मतलब साफ है, असिस्टेंट प्रोफेसर की जो वैकेंसी आएगी उसमें भी इलेक्ट्रॉनिक सब्जेक्ट से असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी नहीं आने वाली है। यानी वो जो नेट पास करके रखे हुए हैं अपने स्टेट से, झारखंड से, वो कहाँ जाएंगे अब। तो इसीलिए अभी ही समय सरकार के पास, इसको इसमें आवश्यक सुधार कर लिया जाए, आवश्यक अमेंडमेंट कर लिया जाए, ताकि बाद में कोई दिक्कत नहीं हो। नहीं तो फिर ये हाई कोर्ट का चाबुक चलेगा और फिर इस पर स्टे ऑर्डर लग जाएगा, जैसा कि झारखंड में हर वैकेंसी के साथ होता है, इस वैकेंसी के साथ नहीं हो। इसी उम्मीद के साथ आप सभी को कहना चाहूँगा, ये भले ही बुरी खबर है लेकिन जल्दी इसको क्लियर कर लिया जाएगा, ऐसी पूरी संभावना है। आप सभी को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। आगे जैसे कोई अपडेट्स आएगी आप सभी के बीच सबसे पहले सबसे सटीक सबसे सही सूचना Exam Fighter No 1 पे आपको मिल जाएगी। बस आप चैनल के साथ ऐसे ही बने रहें और चैनल से जुड़े रहें, आपको सारी सूचनाएं और क्लासेस भी स्टा-, स्टार्ट जैसे आज हो ही चुकी है। आपको पेपर वन की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाएगी, पेपर टू के लिए भी कुछ विषयों की क्लासेस होगी। इन सभी के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको करना है साथियों बस चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल बटन को जरूर से जरूर क्लिक करना ताकि आने वाले नेक्स्ट सभी वीडियो अपलोड होते ही आप तक नोटिफिकेशन जाए और आप खुद को अपडेट रख सकें। यहाँ इस बार के वीडियो एवरी डे अपलोड की जाती है। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting exam fighter number 1।